Loving greetings to every one of you in the name of Jesus Christ of Nazareth.
यीशु मसीह नासरी के नाम में आप सभी लोगों को प्रेमपूर्ण अभिवादन।
May the Lord richly bless you.
प्रभु आपको बहुतायत से आशीष दे।
My beloved,
मेरे प्रिय लोगों,
knowing the Lord Jesus Christ is very, very important.
प्रभु यीशु मसीह को जानना तो सच में बहुत ही बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत ही महत्वपूर्ण है।
Very important. John chapter 17, 3 says,
यूहन्ना अध्याय सत्रह वचन तीन कहता है,
knowing the only true God and the Lord Jesus Christ is eternal life.
अनंत जीवन ये है कि वे तुझे एकमात्र सच्चे परमेश्वर को और यीशु मसीह को जिसे तूने भेजा है जाने।
Very important.
ये बहुत ही महत्वपूर्ण है।
I am talking about this for the last four, five episodes.
मैं पिछले चार पांच एपिसोड से इसके बारे में बता रहा हूं।
In this world, if you want to know anything,
इस संसार में अगर आपको जानना चाहते हैं, केवल एक ही बात है,
only one, knowing the Lord Jesus Christ.
तो बस आप प्रभु यीशु मसीह को जान लीजिए।
Go and search the scriptures
आप जाकर वचनों में ढूंढते चले जाइए
and find out
और ढूंढ निकालिए
who is this Jesus Christ.
कि ये यीशु मसीह कौन है,
Who is this Jesus Christ?
ये यीशु मसीह कौन है।
Knowing that, knowing Him,
उसे जानना, यही तो हमें अनंत जीवन देता है।
give us eternal life. Now many people don't know,
बहुत से लोग नहीं जानते हैं कि सच में प्रभु यीशु मसीह कौन है, वो नहीं जानते हैं।
in fact, who is this Jesus Christ. Why?
ये ऐसा क्यों?
Because there is an enemy.
क्योंकि एक शत्रु है,
We call him devil.
हम उसे शैतान कहते हैं,
We say Satan.
हम उसे शैतान कहते हैं,
We say evil. We say murderer.
हम उसे हत्यारा कहते हैं, हम उसे चोर कहते हैं,
We say thief. We say adulterer.
हम उसे व्यभिचारी कहते हैं, हम उसे धोखेबाज कहते हैं, हम उसे धोखा देने वाला कहते हैं।
We say cheater. We say fraud. He, he is a deceiver.
वो धोखा देने वाला है,
He is totally evil.
वो पूरी तरह से बुरा है, वो केवल दुष्ट है,
Total evil. No good in him.
उसमें कुछ भी भलाई नहीं है।
So dirty.
वो इतना गंदा है, वो इतना बदसूरत है।
He's ugly. You take any word,
आप कोई भी वचन लीजिए मेरे प्रिय लोगों,
my beloved, so dirtiest person,
वो इतना गंदा व्यक्ति है,
so dirtiest evil.
वो इतना बुरा दुष्ट है, वो इतना गंदा है, उसमें
In him there is no love at all.
कोई भी प्रेम है ही नहीं,
In him there is no truth at all.
उसमें सत्य है ही नहीं।
He is number one murderer.
वो हत्यारा नंबर वन है।
He wants to destroy the people.
वो लोगों को नाश करना चाहता है।
How we can destroy?
वो कैसे नाश कर सकता है?
In a cunning way.
बहुत धूर्तता के साथ।
It is an enemy.
अगर वो शत्रु है, शत्रु है,
Enemy. That devil.
वो शैतान,
He doesn't want to know that Jesus Christ is God.
वो ये नहीं चाहता है कि यीशु मसीह प्रभु है। इस बात को आप जाने, वो ये नहीं चाहता।
The reason?
इसका कारण है,
The day when you come to know Jesus Christ is God Himself,
जिस दिन आप जान जाते हैं कि यीशु मसीह स्वयं परमेश्वर हैं,
that He will not be able to hold you under His control.
तो शैतान आपको अपने नियंत्रण में नहीं रख सकेगा।
He cannot keep you under captivity.
वो आपको बंधुआई में नहीं रख सकता है।
His plan will not work.
उसकी योजनाएँ काम नहीं करेंगी।
The day when you come to know Jesus Christ,
जिस दिन आप प्रभु यीशु मसीह को जान जाते हैं, तो आप शैतान को लात मार के निकालेंगे।
you will kick him out. You will be his enemy.
आप उसके शत्रु हो जाएँगे।
You will not leave him.
आप उसे छोड़ेंगे नहीं।
You will crush him.
आप उसे कुचल देंगे।
You will destroy him because he has done so much harm.
आप उसे नाश कर देंगे, क्योंकि उसने आपका इतना नुकसान किया है, इसलिए उसे नाश करेंगे।
That's why he is afraid.
इसलिए वो डरता है।
He is so much of fear, fear and afraid that when you know Jesus, he's, it's danger for him.
वो इस बात से डरता है कि जब आप यीशु मसीह को जानेंगे तो आप उसके लिए खतरा हो जाएँगे।
He will not allow.
वो इस बात की अनुमति नहीं देता, वो ऐसा होने देना नहीं चाहता है।
He uses all his efforts
वो अपने सारे परिश्रम का उपयोग करते जाता है
to stop you knowing Jesus Christ,
और वो हर कोशिश करता है कि आपको प्रभु यीशु मसीह को जानने से रोक दे,
to stop you recognizing Jesus Christ.
प्रभु यीशु मसीह को पहचानने से आपको रोक दे, ताकि आप प्रभु को न पहचानें।
He is always afraid.
वो हमेशा डरा हुआ होता है।
The moment you recognize Jesus Christ,
जिस पल आप प्रभु यीशु मसीह को जान लेते हैं,
the moment you know the Goodnews of Jesus Christ,
जिस पल आप प्रभु यीशु मसीह को जान लेते हैं, ये उसके लिए खतरा है।
it is danger for him. He is afraid.
वो डर गया है।
You will trample him.
आप उसे थरथरा देंगे।
God has given authority to people those who believe Jesus.
परमेश्वर ने आपको अधिकार दिया है। जो लोग यीशु पर विश्वास करते हैं, उसने कहा,
He said, He has given authority to trample the serpents and the scorpions,
उसने हमें अधिकार दिया है कि हम सांपों और बिच्छुओं को रौंदते चले जाएँ।
given authority over all the power of the enemy.
उसने सारे शत्रुओं की सामर्थ पर अधिकार पाए।
The moment you know Jesus Christ, the moment you recognize Jesus Christ,
जिस पल आप यीशु मसीह को जानते हैं, जिस पल यीशु मसीह को पहचान लेते हैं,
the moment you come to know the truth,
जिस पल आप सच्चाई को जान लेते हैं, तो ये शैतान के लिए खतरनाक होता है।
it is danger for him. That's why he opposes.
इसलिए वो विरोध करता है।
Now, he doesn't want.
ये उसे पसंद नहीं कि आप प्रभु यीशु मसीह को जान ले।
Ultimately, what will happen?
और फिर देखिए आखिरकार क्या होगा।
If you don't know Jesus,
अगर आप यीशु को नहीं जानते हैं
you will not able to believe him and you will be perishing.
तो आप उस पर विश्वास नहीं कर पाएँगे और आप नाश हो जाएँगे।
Perishing means enemy wants to destroy
नाश होने का मतलब यही है कि शत्रु आपको नाश करना चाहता है, यही उसका उद्देश्य है।
and he will take you with him into his eternal fire.
और वो आपको अपने साथ उस अनंत काल की आग में नरक में लेकर जाएगा।
God doesn't want that.
परमेश्वर ये नहीं चाहते हैं।
God wants that you should live forever.
परमेश्वर चाहते हैं कि आप सदा के लिए जीवित रहें।
God wants that you should have eternal life.
परमेश्वर चाहते हैं कि आप अनंत जीवन प्राप्त करें।
God wants that you should know the truth.
परमेश्वर चाहते हैं कि आप सच्चाई को जान लें, सत्य को जानें।
Know the truth. That's what First Timothy chapter 2 verse 4.
पहला तीमुथियुस अध्याय दो वचन चार यही तो कहता है, Who desires all men to be saved
It says, God desires all men to be saved.
and to come to the knowledge of the truth.
Come to the knowledge of the truth. You see that? Come to the knowledge of the truth.
जो ये चाहता है कि सब मनुष्यों का उद्धार हो और वे सत्य को भली भांति पहचान ले। यही परमेश्वर की इच्छा है।
That's what God.
ये परमेश्वर की इच्छा है।
God wants all people to be saved.
परमेश्वर चाहते हैं कि सभी मनुष्य उद्धार पाए
And the people come to know the truth.
और मनुष्य सत्य को जानने पाए।
The moment you come to know the truth,
जिस पल आप सत्य को जानने लगते हैं,
oh, Jesus Christ is the truth.
यीशु मसीह सत्य हैं।
This is the truth that Jesus Christ has already delivered us.
यही सत्य है कि यीशु मसीह ने हमें पहले ही छुटकारा दिया है।
This is the truth.
यही सत्य है
Jesus Christ has already destroyed the devil.
कि यीशु मसीह ने शैतान को हरा दिया है।
This is the truth.
यही सत्य है।
When you come to know this, Jesus Christ has already judged this devil,
जब आप इसे जानते हैं कि इस यीशु मसीह ने शैतान का न्याय कर दिया है, जब आप ये जानते हैं, तब
then he cannot do anything to you.
वो आपको कुछ भी नहीं कर सकता है और आपके कारण वो थरथराएगा, वो घबरा जाएगा।
Then you will trample him. You will throw him out.
आप उसे निकाल कर फेंक देंगे, आप उसे नाश करेंगे।
You will destroy him. That's why he He's scared.
और इसीलिए वो डरता है, वो डरता है, वो डरता है।
He is afraid. He is afraid. Beloved, be bold.
आप साहसी हो जाएँ, आप हिम्मत वाले हो जाएँ।
Be courageous. That's what God told us.
परमेश्वर ने हमसे यही कहा है।
James chapter 4.
याकूब अध्याय चार, याकूब चार
James chapter 4, verse 6 and 7 we read.
वचन छह और सात हम पढ़ते हैं।
It says,
ये वचन कहता है, but he gives more grace,
God gives, gives more grace.
therefore he says God resist the proud but gives grace to the humble.
God resists the proud and give grace to the humble.
Therefore submit to God, resist the devil and he will flee from you.
Therefore, submit to God, resist the devil. He will flee from you.
देखिए, परमेश्वर का वचन कहता है, इस कारण यह लिखा है, परमेश्वर अभिमानियों का विरोध करता है परंतु दीनों पर अनुग्रह करता है। इसलिए परमेश्वर के अधीन हो जाओ और शैतान का सामना करो तो वो तुम्हारे पास से भाग निकलेगा।
God says, humble before God.
परमेश्वर ने कहा, दीन बनो परमेश्वर के सामने
Resist the enemy.
और शत्रु का सामना करो तो वो आपके सामने से भागेगा, वो आपके सामने से भागेगा, उसे भागना होगा।
He will flee from you. He will flee from you. He has to flee. If you don't know, how will you resist him?
अगर आप नहीं जानते हैं तो फिर आप उसका सामना कैसे करेंगे?
If you don't know the truth, how will you resist him?
अगर आप सत्य को नहीं जानते हैं तो आप उसका सामना कैसे करेंगे?
Beloved, that's why you must know the truth.
इसलिए आपको सत्य को जानना होगा।
You must know who is Jesus Christ.
आपको जानना होगा कि यीशु मसीह कौन है।
Jesus, Jesus Christ is the truth.
यीशु मसीह ही एकमात्र सत्य हैं।
He is the truth.
यही एकमात्र सत्य है।
The moment you know him,
जिस पल आप उसे जान लेते हैं
who is he?
कि वो कौन है,
When you know that he is the creator of the universe,
जब आप जानते हैं कि वो सृष्टिकर्ता परमेश्वर हैं, जब आप ये जानते हैं,
when you know that Jesus Christ himself is God,
जब आप जान लेते हैं कि यीशु मसीह स्वयं परमेश्वर हैं,
the moment you recognize,
जिस पल आप उसे पहचान लेते हैं तो शत्रु भाग जाएगा, वो डर जाएगा।
enemy will flee. He will be scared. My, my beloved, we are not ordinary.
मेरे प्रिय लोगों, हम साधारण लोग नहीं हैं।
We are all sons of God.
हम सब परमेश्वर के बेटे और बेटियाँ हैं।
We missed from God.
हम परमेश्वर को चूक गए हैं।
We are not able to recognize God.
हम परमेश्वर को पहचान नहीं पा रहे हैं।
We have gone away from God.
हम परमेश्वर से दूर चले गए हैं।
But He came seeking us.
वो आए, हमें खोजते हुए आए।
Who is He?
वो कौन है?
Jesus.
यीशु।
Why He came? He came to seek us.
वो क्यों आए? वो हमें खोजने के लिए आए।
He came to seek us, to save us, to take us, take us with Him.
वो हमें खोजने के लिए आए कि हमें उद्धार दे, कि हमें लेकर जाएँ, कि हमें उसके साथ लेकर जाएँ।
But if you don't recognize Jesus,
अगर आप प्रभु यीशु मसीह को पहचानते नहीं हैं, अगर आप यीशु पर विश्वास नहीं करते हैं, तो आप उसके साथ नहीं जाएँगे।
if you don't believe Jesus, how will you go with him? If you don't recognize Jesus Christ is your Father,
अगर आप ये नहीं पहचानते हैं कि यीशु आपके पिता हैं, तो उसके साथ कैसे जाएँगे?
how will you go with him? How will you love him?
कैसे उससे प्यार करेंगे?
The enemy opposes this.
शत्रु इसका विरोध करता है
You should not recognize Jesus Christ.
ताकि आप प्रभु यीशु मसीह को पहचानने न पाएँ।
That's what is happening today.
आज यही तो हो रहा है,
But we have to take a stand.
लेकिन हमें डट कर खड़े रहना होगा।
You have to take a, you have to take a decision to know the Lord Jesus Christ.
आपको निर्णय लेना होगा कि प्रभु यीशु मसीह को आप जान लें। ये निर्णय लेना होगा।
This word of God explains so clear
परमेश्वर का वचन हमें स्पष्ट रूप में बताता है
that Jesus Christ is God Himself.
कि यीशु मसीह स्वयं परमेश्वर हैं और उसे छोड़ और कोई नहीं, कोई नहीं।
There is no one besides Him. No one. He is God.
वो परमेश्वर हैं, अल्फा है, वही ओमेगा है।
Alpha. He is Omega. In Jeremiah, if you read it,
अगर आप यिर्मयाह में पढ़ें,
Jeremiah 32 27 says,
यिर्मयाह 32:27 ये कहता है, Behold, I am the Lord,
it says like this. You see that? Behold, I am the Lord.
the God of all flesh.
Behold, I am the Lord, God of all flesh.
मैं तो सब प्राणियों का परमेश्वर यहोवा हूँ।
That means I am the Lord when he says,
जब वो कहता है मैं प्रभु हूँ, परमेश्वर हूँ, मैं यहोवा हूँ, मैं यीशु मसीह हूँ,
I am Jehovah, I am Jesus Christ. That means the Lord is Jesus Christ.
यानी प्रभु तो यीशु मसीह हैं।
Here is a God of all flesh.
वो तो सभी प्राणियों के परमेश्वर हैं।
And is there anything too hard for God?
क्या परमेश्वर के लिए कोई भी काम कठिन है?
Nothing is impossible.
उसके लिए कुछ भी कठिन नहीं है।
Recognize Jesus.
यीशु को पहचान लीजिए।
This Bible says, I am the Lord,
बाइबल कहती है कि मैं ही यहोवा हूँ,
God of all flesh.
सब प्राणियों का परमेश्वर मैं ही हूँ।
That means Jesus Christ is God of all the people of the world.
इसका मतलब यीशु मसीह संसार के सभी मनुष्यों के परमेश्वर हैं।
He is God.
वो परमेश्वर हैं, उसके लिए कुछ भी असंभव नहीं है।
Nothing is impossible. Jeremiah 10:10 says,
यिर्मयाह 10:10 कहता है, But the Lord is the true God.
The Lord is the true God.
यहोवा वास्तव में परमेश्वर है।
Jehovah, the Lord, the Jesus Christ.
यहोवा प्रभु यीशु मसीह, यीशु मसीह
Jesus Christ is the true God.
सच्चा परमेश्वर है।
Any doubt?
क्या कोई संदेह है?
Any doubt?
क्या कोई संदेह है?
This is written.
ये लिखा है,
The Lord is the true God.
यहोवा वास्तव में परमेश्वर है।
Then it says, He is the living God.
फिर कहता है वो जीवित परमेश्वर है।
He is the living God.
वो जीवित परमेश्वर है,
Living God.
जीवित परमेश्वर है।
Everlasting King.
वो अनंत काल का राजा है।
Hello, beloved brother and sister.
मेरे प्यारे लोगों, मेरे प्यारी बहनों और भाइयों,
Remember, know it.
इसे जान लीजिए।
Don't give any thoughts to your own preconceived mind. Don't give.
अपने मन में आपने जो पहले से तय किए हुए विचार हैं, आप उन्हें कोई मौका मत दीजिए।
Renew your mind.
अपना मन नया बनाइए, उसे जानने की कोशिश कीजिए, इसे समझ लीजिए, इसे ले लीजिए।
Try to know it. Understand it. Receive it. Renew your mind.
अपना मन नया बनाइए।
Okay, so many things happened in so many years.
हाँ, इतने साल में बहुत कुछ हुआ है,
We heard, we learned so many things.
हमने बहुत कुछ सुना, बहुत कुछ सीखा है।
When the truth comes, there is no other option but to accept.
जब सत्य आता है तो और कोई पर्याय नहीं, बस उसे स्वीकार करना पड़ता है।
When you take a decision to accept the truth,
जब आप सत्य को स्वीकार करने का निर्णय लेते हैं तो सत्य आपको स्वतंत्र करता है।
truth will make you free. Word is so clear.
वचन इतना स्पष्ट है।
Who is Jesus Christ?
यीशु मसीह कौन है?
He says, I am the Lord, the true God.
वो कहता है, मैं ही प्रभु हूं, सच्चा परमेश्वर हूं।
God, the Lord is a true God,
यहोवा परमेश्वर ही सच्चे परमेश्वर हैं, जीवित परमेश्वर हैं, अनंत काल के राजा हैं।
the living God, eternal King. He's King forever.
वो सदा के लिए राजा हैं।
Praise the Lord. Are you getting it?
प्रभु की स्तुति हो। क्या आप समझ रहे हैं?
Follower.
अर्थ समझ रहे हैं?
Is there anything too hard?
क्या कोई भी काम कठिन है?
When we recognize and come to the Lord Jesus Christ,
जब हम इसे जानकर प्रभु यीशु मसीह के पास में आते हैं, जब उसे स्वीकार करते हैं, प्रिय लोगों,
when you receive Him, beloved, you will see a great, great freedom.
आप अपने जीवन में बड़ी और महान स्वतंत्रता को देख पाएंगे।
A freedom comes.
स्वतंत्रता आएगी
Freedom comes from the enemy, that, that you will be freed from the enemy's oppression, affliction, captivity.
और आप शत्रु के सताव से, उसकी बंधुआई से स्वतंत्र हो जाएंगे। आप उसकी हर एक युक्तियों से स्वतंत्र हो जाएंगे, क्योंकि बाइबल कहती है, तुम सत्य को जानोगे और सत्य तुम्हें स्वतंत्र करेगा।
Because the Bible says, you will know the truth. Truth will make you free. If the sons make you free,
अगर पुत्र तुम्हें स्वतंत्र करता है तो तुम सच में स्वतंत्र हो, तुम सच में स्वतंत्र हो।
you are free indeed. You are free indeed. Once the Lord Jesus Christ made you free,
प्रभु यीशु मसीह जब आपको स्वतंत्र करते हैं तो आप सच में स्वतंत्र हैं।
you are free indeed. Free from death, free from fear, free from sickness, free from disease, free from worries.
आप मृत्यु से स्वतंत्र हैं, डर से स्वतंत्र हैं, बीमारी से स्वतंत्र हैं, रोगों से स्वतंत्र हैं, आप चिंताओं से स्वतंत्र हैं।
When all the problem of the world,
आप संसार की हर एक चिंता और हर एक समस्या से आप छुटकारा पा चुके हैं।
you will be free, beloved.
आप स्वतंत्र हो जाएंगे। प्रिय लोगों,
What is the answer? Know Jesus.
उत्तर क्या है? बस आपको यीशु मसीह को जानना है।
Know Jesus.
यीशु को जाने, सच्चे परमेश्वर को जान लीजिए
Knowing the true God and the Lord Jesus Christ.
और प्रभु यीशु मसीह को।
World doesn't know that.
संसार इसे नहीं जानता है,
They are not able to understand.
वो इसे नहीं समझ पाते, इसका अर्थ नहीं जानते हैं,
Because the enemy is blinded the understanding of the people.
क्योंकि शत्रु शैतान ने लोगों की समझ को अंधा करके रखा है। उसने उनकी मन की आँखों को अंधा करके रखा है।
<laughs> That's why there is a prayer in the Bible.
Bible में एक प्रार्थना है,
Ephesians chapter 1 verse 17.
इफिसियों अध्याय एक वचन सत्रह में बहुत ही सुंदर प्रार्थना है।
Beautiful prayer. It says,
ये कहती है, and the God of our Lord Jesus Christ,
God of our Lord Jesus Christ, Father of glory,
the Father of glory, may give to you
may give to you spirit of wisdom and revelation in the knowledge of Him,
the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of him, the eyes of your understanding be enlightened,
the eyes of your understanding being enlightened,
that you may know what is the hope of his calling,
you may know what is the hope of His calling. Yes.
what are the riches of the glory of his inheritance
What are the riches of the glory of His inheritance in the saints?
in the saints.
Here it says,
ये वचन कहता है कि हमारे प्रभु यीशु मसीह का परमेश्वर जो महिमा का पिता है, तुम्हें अपनी पहचान में ज्ञान और प्रकाशन की आत्मा दे और तुम्हारे मन की आँखें ज्योतिर्मय हो कि तुम जान लो कि उसकी बुलाहट की आशा क्या है और पवित्र लोगों में उसकी मिरास की महिमा का धन कैसा है और उसकी सामर्थ्य में जो विश्वास करते हैं कितनी महान है, उसकी शक्ति के प्रभाव के उस कार्य के अनुसार।
in the translations,
देखिए, इन अनुवादों में
it is all put in, uh, mixed together.
ये सब एक साथ मिलाकर रख दिया गया है,
But, uh, I wanted to say this very clearly,
लेकिन मैं आपको स्पष्ट रूप में बताना चाहता हूं,
bit by bit I will expl-, I want to explain.
छोटे-छोटे हिस्सों में मैं आपको ये समझा कर बताऊं।
It says, Father of glory may give to you spirit of wisdom.
ये कहता है, परमेश्वर जो महिमा का पिता है तुम्हें अपनी पहचान में ज्ञान का आत्मा दे, प्रकाशन का आत्मा दे,
May give unto you the spirit of wisdom.
यानी वो तुम्हें बुद्धि की आत्मा दे।
This is a beautiful prayer.
ये बहुत ही सुंदर प्रार्थना है।
He may give you, give unto you the revelation knowledge of Him.
वो अपने बारे में आपको प्रकाशन का ज्ञान दे
May God give you, God, a fa-, Father of glory, may give to you the revelation knowledge of Him.
कि परमेश्वर जो महिमा का पिता है वो अपनी पहचान में आपको प्रकाशन का ज्ञान दे।
My beloved, revelation knowledge of Him.
प्रिय लोगों, उसका प्रकाशन का ज्ञान वो आपको दे।
That means who is Jesus Christ?
मतलब यीशु मसीह कौन है, परमेश्वर कौन है,
Who is God? That you should know with the revelation knowledge.
ये आपको जानना है प्रकाशन के ज्ञान के द्वारा, उसे जानना है।
Know Him. Then, eyes of your understanding being enlightened.
और फिर और तुम्हारे मन की आँखें ज्योतिर्मय हो,
Understanding being enlightened,
कि तुम्हारी समझ ज्योतिर्मय हो,
so that you may know
कि तुम जान लो,
It is a you may know.
कि तुम जान लो कहता है।
It is not you will get it, you may know.
ये नहीं कि तुम्हें मिल जाएगा, लेकिन तुम जान लो।
It is already there.
ये पहले ही यहाँ पर है, यहाँ पर है कि तुम जान लो
Already there. That you may know what is the exceeding greatness of His mighty glory and riches.
कि उसकी बुलाहट की आशा क्या है और उसकी महान महिमा का धन कैसा है,
That you may be able to know.
कि तुम उसे जान लो।
Then also says that you may know the exceeding greatness of God's power that is working in you, those who believe.
और फिर आगे कहता है, और देखिए, और उसकी सामर्थ हम में जो विश्वास करते हैं उस कार्य के अनुसार जो मसीह में किया कितनी सामर्थी है,
You may know that you have, you have the exceeding greatness of God's power.
कि तुम जान लो ये तुम्हारे पास है, तुम्हारे पास है। परमेश्वर की सामर्थ जो इतनी महान है,
God's power is within you.
परमेश्वर की सामर्थ आप में है जो यीशु पर विश्वास करते हैं।
Those who believe Jesus. That's what he says.
यही तो ये कहता है।
My beloved, knowing Jesus Christ, very important.
मेरे प्रिय लोगों, यीशु मसीह को जानना बहुत महत्वपूर्ण है।
He is not ordinary.
वो कोई साधारण नहीं है, वो स्वयं परमेश्वर हैं, स्वयं परमेश्वर हैं।
He is God Himself. God Himself. I came from a non-Christian background.
मैं एक गैर मसीह परिवार से आया हूँ।
I used to read, you know, earlier days used to read lot of so many books I used to read.
मैं शुरू के दिनों में बहुत सी किताबें पढ़ता था,
All religious books.
सारी धार्मिक किताबें पढ़ता था।
Beloved, beloved, I want to tell you, every book you take it, when you read it carefully, if you attend to the word,
प्रिय लोगों, मैं आपको बताना चाहता हूँ, आप कोई भी किताब लीजिए, जब आप उसे ध्यान से पढ़ते हैं, अगर आप उन शब्दों की ओर ध्यान देते जाएँ,
every single book point, pointing towards Jesus Christ.
हर एक धार्मिक किताब प्रभु यीशु मसीह के बारे में ही बताती है।
It points towards the Jesus Christ.
ये यीशु मसीह के बारे में बताती है,
But they are not able to understand.
लेकिन वो समझ नहीं पाते हैं, नहीं समझ पाते हैं,
Not able to understand. Because the understanding of a person is darkened by the enemy.
क्योंकि शत्रु ने उन लोगों की समझ को अंधा करके रखा हुआ है, उन्हें अंधा कर दिया है।
They should not recognize that this is Jesus Christ.
वो इस बात को पहचान नहीं पाते हैं कि ये तो प्रभु यीशु मसीह हैं, ये नहीं जान पाते हैं।
The enemy is afraid of that name Jesus.
शत्रु तो यीशु के नाम से ही डरता है।
The moment you take the name Jesus,
जिस पल आप यीशु का नाम लेते हैं
enemy, enemy trembles.
तो शत्रु कांपता है।
You can take the name, you can say God,
आप चाहे तो कह सकते हैं परमेश्वर, आप ये कह सकते हैं, आप कह सकते हैं प्रभु, आप कह सकते हैं परमेश्वर, आप प्रभु कह सकते हैं, आप स्वामी कह सकते हैं, आप चाहे कोई भी नाम लें, लेकिन यीशु का नाम लें,
you can say Lord, you can say God, you can say God, Lord, you can say Master, you may take any name, but the name Jesus is afraid.
वो डर जाता है।
Why?
क्यों?
All the power of God is in that name, Jesus.
क्योंकि परमेश्वर की सारी सामर्थ्य इस एक नाम यीशु मसीह में है। इसी में परमेश्वर की सामर्थ्य है।
Colossians chapter 2 9 says,
कुलुस्सियों अध्याय दो वचन नौ कहता है, उसमें, यीशु मसीह में,
In Him, in Jesus Christ, dwells all the fullness of Godhead bodily.
उसमें यानी यीशु में ईश्वरत्व की सारी परिपूर्णता सदैव वास करती है।
Know the Lord Jesus, beloved.
प्रभु यीशु मसीह को जान लीजिए।
Who is Jesus?
यीशु कौन है?
Knowing Him, the only true God, and Jesus is eternal life.
उस एकमात्र सच्चे परमेश्वर को और यीशु मसीह को जानना ही अनंत जीवन है।
Knowing Jesus, He loves you,
यीशु मसीह को जानना, वो आपसे प्यार करते हैं, वो आपसे प्यार करते हैं,
loves you. He loves you so much.
वो आपसे बहुत प्यार करते हैं।
Shall we pray?
आइए हम प्रार्थना करते हैं और अगले एपिसोड में हम इस शिक्षा के बारे में आगे देखते चले जाएँगे।
Continue in the next episode. Father, I pray the understanding of the people be enlightened.
पिता, मैं प्रार्थना करता हूँ कि इन लोगों की समझ ज्योतिर्मय हो जाए।
Let everyone understanding be enlightened, that they may know who you are, Father.
हे पिता, हर एक दर्शक की समझ ज्योतिर्मय हो जाए ताकि ये जानने पाए कि आप कौन हैं, यही प्रार्थना करते हैं।
Without any doubt,
बिना किसी संदेह के
let these dear children
ये आपकी प्यारी संतान जान ले
know and certify in their understanding that Jesus, you are the Lord God Almighty.
और निश्चित हो जाए, अपनी समझ में इस बात को जान ले कि यीशु मसीह आप ही सर्वशक्तिमान परमेश्वर हैं, ये समझ लें।
Thank you, Father.
धन्यवाद पिता।
By knowing this, who you are,
आप कौन हैं ये जानने के द्वारा ये सदा के लिए जीवित रहेंगे, ये अनंत जीवन पाएँगे
they will live forever. They will have eternal life. The enemy will go under their feet.
और शत्रु इनके पैरों के नीचे होगा।
There will be success in their life.
ये अपने जीवन में सफल हो जाएँगे।
In Jesus' name.
यीशु के नाम में हम प्रार्थना करते हैं पिता, आमेन, आमेन।
Amen. Amen.